एटा कोतवाली नगर पुलिस को मिली बड़ी सफलता, पुलिस ने पेट परिक्षा में फरजी तरीके से पेपर देने वाले सॉलवर गैंक का एक सक्रिय सदस्य किया गिरफतार। आरोपी सॉलवर से आधार कार्ड, पैन कार्ड, प्रश्न, कुस्ति का फरजी प्रवेश पत्र किया बरामत। सर्वोध्य इंट्रकॉलिस सहावर रोड एटा से पेट परिक्षा की दीत्य पाली में फरजी प्रवेश पत्र बनाकर दूसरे अभेरती के स्थान पर दे रहा था फरजी तरीकी से परिक्षा। सालवर अशोग कुमार पुत्र हमीरा राम निवासी सैयद का तला थाना विजराड जिलावाड में राजस्थान का रहने वार लाब बताया जा रहा है। आरोपी सॉलवर ने फरजी प्रवेश पत्र बनाकर दूसरे च्छात्र के स्थान पर दे रहा था फरजी तरीकी से प्यट परिक्षा। थाना कौत्वाल नगर ख्षेत्र के सरवदे इंटरकॉलिस सहवा रोड का है मामला। रिपोर्ट हर्ष देधी एटां। कि कल पोत्वाली नगर पुलिस को सुचना मिली कि सरवदे इंटरकालिक में जो प्यट्टी कंच्छा चल जाती। उसमें एक आलोग नाम के विक्ति जो कलमेश का निवासी था उसके अस्थान पर। अशोग जो पूरा बाढ़वेर रिस्थान का निवासी था उसके तोरा फैच्छा की जाती। और इस समंदर में खाना पोटवाली अस्थान के अश्थान परना पूर्ण करना पूर्ण के विक्ति जो जाता है। अब इस तलासी से फच्छी प्रपात्र प्राफ्त गया है। उनको इस निशना का पाड़ गनाया कि रहा है। और इस गयन से समभने सभी सगस्यों के विक्ता के समभने में चांच की जाते हैं। इसमें प्रभागता है।